pocket physical card pin पाने के लिए pocket open करेंगे और इसके लिए email ID update होना जरूरी है तो my profile section में जाकर हम services section में click करेंगे और उसके बाद वर धृसारा option है और इसके बाद middle में email address啦 का option है तो check कर लिजे यह पर आपका email address औचे अपडएट है कि नहीं तो अगर प्लंच नहीं तो इसके निशे अपृबडेट इमेल का एक आपशन है तो यह पर आपका कैंज इमेल अड्रेस देके सिंप्ली सब्मिट कीजिए और आपका इमेल अड़े सब्डेट हो जाएंगे और आप देख लेंगे कैसे फिजिकल काड को पिन जेनरेशन करना है तो उसके लिए यह जो सिटिंवेजिक का आपका आपकीट वालेट नंबर है तो इसके उपर आपको क्लिक करना है तो चलिए करने के बाद यह पर आपका अकॉड धिन देल्स है और उसके बाद देख चेखlier किरोड को क्या स्टी kya तो आपको अब इस option को क्लिक करना पड़ेगा physical card pin request का तो क्लिक करिए और क्लिक करने के बाद हम देख सकते हैं कि your pocket card pin has been successfully generated and sent to your register email id मतलब pin generation हो गया और आपका जो register email address है उस पर यह pin भेज दिया गया तो उस pin को पाने के लिए आपको अपना email address open करना है चलिए देख लेते हैं तो यह पर एक email आया है देख सकते के pipet cards at the devices bank.com तो इस तरह के email आएंगे आपको अपना email address में और और यह open करने के बाद हम देख सकते email address pipet cards at the devices bank.com इस email से email आएगा और यह पर एक file है protected reset pin.pdm तो इस PDF file को आपको सिफ download करने ना है और download करने के बाद इसको open करेंगे और इसके अंदर आपका जो four digit pin वो इसके अंदर होगा क्योंकि यह continental file है इस लिए इस file password protected है और इस file का जब आप open करेंगे तो password करेंगे और आपको आपका password मिल जाएंगे तो इस तरह से आप आपका आपकेट पीपिट काट का password को reset कर सकते हैं जेनराट कर सकते हैं और इसको change भी कर सकते हैं